अस्सलाम वालेकुम। चलिए आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और समझते हैं उर्दू का अगला चैप्टर। इस वीडियो में हम लोग चैप्टर नंबर 37 जो कि एक दोहा है, दोहा आप लोग हिंदी में पढ़े होंगे, रहीम के Dohe, कबीर के Dohe, ठीक है, वो हिंदी में भी होता है, लेकिन इसमें आप लोगों को उर्दू में भी दोहा पढ़ना है। और doha kise kahte hai, इसका अर्थ क्या होता है, हर एक एक चीज़ मैं आप लोगों को बताऊँगी। सबसे पहले इस Dohe के लिखने वाले के बारे में जान लेते हैं। तो इस दोहा के लिखने वाले यानी कि इस चैप्टर के जो राइटर है, मुसन्निफ़ है, वो कौन है? Jafar Gorakhpuri. सबसे पहले इनके बारे में जान लीजिए क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है। फिर हम लोग समझेंगे कि doha kise kahte hai और ये जो Dohe लिखे हैं उसका अर्थ मतलब तशरीह सब कुछ करेंगे, फिर क्वेश्चन आंसर के साथ इस चैप्टर को कंप्लीट भी कर देंगे, ठीक है। तो Jafar Gorakhpuri की पैदाइश हुई है 5 मई 1935 ईस्वी को उत्तर प्रदेश के गोरखपुर वाकी बांसगांव तहसील के बेदौली बाबू गांव में, यानी कि 5 मई 1935 1935 को उत्तर प्रदेश के गोरखपुर, गोरखपुर में पैदा हुए, इसीलिए इनका नाम क्या रख दिया गया, Jafar Gorakhpuri, ठीक है। बाकी बांसगांव तहसील के बेदौली बाबू गांव में इनका जन्म हुआ है, पैदाइश हुई है, ठीक है। इनकी शायरी की सबसे बड़ी खसूसियत क्लासिकल शायरी और जदीद शायरी के साथ साथ किए गए उनके तजर्बा का खूबसूरत मिलान है। इनकी शायरी में नया असलूब और फ़िक्र व एहसासात की नई ताजगी देखने को मिलती है। मतलब Jafar Gorakhpuri का शेर व शायरी फेमस होने, पॉपुलर होने का जो मेन रीज़न है, जो मेन विशेषता है, वो ये है कि क्लासिकल शायरी ये किया करते थे और उसके साथ जदीद शायरी यानी कि मॉडर्न शायरी, जो मतलब अभी लो, अभी के लोगों को जिस तरह की शायरी सुनना पसंद है उस तरह की शायरी, शेर व शायरी किया करते थे ज़फ़र गुर-, Jafar Gorakhpuri. और उसके साथ साथ इनका तजर्बा भी था, ठीक है। इनके शेर व शायरी में नया असलूब और फ़िक्र व एहसास की मतलब फीलिंग्स, मतलब उनके शायरी, शायरी में कूट कूट कर भरा होता था और इसीलिए Jafar Gorakhpuri की जो है ना शेर व शायरी बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो गई। उसके साथ साथ ये भी पॉपुलर हो गए, फेमस हो गए, ठीक है। इनकी अब तक 7 मजमूए शायरी हो चुके हैं, यानी कि Jafar Gorakhpuri का 7 किताब प्रकाशित हो चुका है। सातों का मैं नाम लिख दी हूँ। तीसरा है वादी संग, गोरख, गोखरे के फूल, चिराग चश्मे तर, आर पार का मंजर, ज़मीन के करीब, हल्की ठंडी हवा। ये क्या है? ये सब किताब है जिसको Jafar Gorakhpuri के द्वारा प्रकाशित किया गया है, मतलब उन्होंने लिखा है, ठीक है। और इन्होंने बच्चों के लिए भी किताबें लिखी हैं, इनका 2 किताब, 2 मजमू आया है। और ये भी एक प्लस पॉइंट जुड़ गया मतलब इनके फेमस होने का कि बच्चों के लिए भी लिखा करते थे, बच्चों के लिए भी सोचा करते थे, और ये भी एक तरह से रीज़न बन गया इनको फेमस होने का, पॉपुलर होने का, ठीक है। तो बच्चे के लिए 2 मजमूए लिखे, 2 किताबें इन्होंने लिखी। पहला है नाचरे गुड़िया, दूसरा है सच्चाइया, ठीक है। फिल्मी नगमों, गज़लों और गीतों के साथ साथ काफ़ी तादाद में इन्होंने दोहा भी लिखा है, ठीक है। और उसके बाद से अमेरिका, सऊदी अरब और यूएई जैसे मुल्क का इन्होंने दौरा भी किया है, वहाँ पर गए हैं, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों के Jafar Gorakhpuri के बारे में कुछ डिटेल्स जो आप लोगों को याद रखना है। अब मैं बोर्ड को मिटाती हूँ और फिर Dohe को समझाती हूँ कि doha kise kahte hai. पहले ले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट।
अब चलिए जरा समझते हैं कि doha kise kahte hai. देखिए, doha एक प्रकार का छंद है जिसके पहले और तीसरे चरण में तेरह तेरह मात्राएं और दूसरे और चौथे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती है, उसको बोला जाता है doha. ठीक है, अब इसका मतलब क्या हुआ मैं आप लोगों को समझाती हूँ। देखिए, मैं यहाँ पर एक doha लिख दी हूँ उर्दू का, जो आप लोगों को चैप्टर नंबर 37 में पढ़ना है ना, उसी का पहला doha मैं यहाँ पर लिख दी हूँ उर्दू में, और इसी का ठीक हिंदी में कन्वर्ट कर कर मैं यहाँ पर लिख दी हूँ। मतलब जो यहाँ पर लिखा है उसी को मैं हिंदी में यहाँ पर भी लिख दी हूँ आप लोगों को समझाने के लिए। अब देखिए, पढ़िए तो जरा, तारे छू जुगनू पकड़, ये पहला सेंटेंस हो रहा है ना, पहला जुमला, तारे छू जुगनू पकड़, तो इसी को बोला जाता है पहला चरण। ठीक है, ये क्या हो गया, पहला चरण। देखिए कॉमा लगा है यहाँ से लेकर यहाँ तक, ये हो गया पहला चरण या फिर पहला स्टेप बोलिए तो। ठीक है, रच सपनों के खेल, ये दूसरा सेंटेंस है ना, तो इसको बोला जाएगा दूसरा चरण। ठीक है, रात की इतनी उम्र है, देख रहे हैं, ये तीसरा स्टेप है, यानी कि तीसरा सेंटेंस है, तो ये क्या बोलेंगे, ये तीसरा चरण। ठीक है, दिए में जितना तेल, ये चौथा आप लोगों का सेंटेंस है, तो ये क्या हो गया, चौथा चरण। यानी कि एक doha में चार चरण होते हैं, एक दो तीन चार। तारे छू जुगनू पकड़, ये पहला स्टेप, रच सपनों के खेल, ये दूसरा स्टेप यानी कि दूसरा चरण, और रात की इतनी उम्र है, ये तीसरा स्टेप, और दिए में जितना तेल, ये चौथा स्टेप। ठीक है, तो ये समझ में आ गया। अब इसी को मैं हिंदी में लिखी हूँ, तो इसमें बताइए कौन पहला स्टेप होगा। इसमें आप लोग इधर से ना पढ़ेंगे, इधर से थोड़ा ना पढ़ेंगे। उर्दू में ना दाएं तरफ से लिखा जाता है या फिर पढ़ा जाता है, हिंदी में तो हमेशा बाएं तरफ से लिखा जाता है और पढ़ा जाता है, तो इसको इधर से पढ़ेंगे। तारे छू जुगनू पकड़, ये पहला स्टेप हो गया, पहला चरण। रस सपनों के खेल, ये दूसरा, बिल्कुल इसी तरह ये तीसरा, ये चौथा। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए मैं आप लोगों को क्या बताई थी कि पहले और तीसरे चरण में, उर्दू पर फोकस कीजिए, पहले और तीसरे चरण में तेरह तेरह मात्राएं होनी चाहिए और दूसरे और चौथे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होनी चाहिए। उसी तरह हिंदी में भी होगा, पहले और तीसरे चरण में तेरह तेरह मात्राएं होनी चाहिए और दूसरे और चौथे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होनी चाहिए। मतलब आप लोगों को यहाँ पर अब मात्रा को गिनना है, कितना मात्रा, वही अ आ ई छोटी ई बड़ी का वही मात्रा गिनना है आप लोगों को। तो देखिए पहला चरण जो है, पहला स्टेप, तारे छू जुगनू पकड़। अब इसमें आप लोगों को देखना है कि कितना मात्रा है, ये कितना मात्रा से मिलकर बना हुआ है पहला स्टेप। तो गिनिए जरा, स्टार्ट कर लीजिए और देख लीजिए तेरह मात्रा आ रहा है कि नहीं। ता रे, ता बनने के लिए त और प्लस आ जुड़ा हुआ है, त प्लस आ दो मात्रा हो रहा है ना, यानी कि ता के ता जो बना है वो दो मात्रा से बना है। रे, र प्लस ए, रे हुआ है, यानी कि इसमें भी दो मात्रा है। छू, एक छ और एक प्लस उ, छू, और उ भी नहीं तो ये बड़ा उ है, छ और प्लस बड़ा ऊ है, ठीक है, तो छ प्लस ऊ छू, तो यहाँ पर भी दो मात्रा है। अब देखिए यहाँ पर जुगनू है ना, तो जू के लिए देखिए जू, ये जो जू बना है वो जो और प्लस छोटा ऊ से बना है, तभी तो इधर से ऐसे है, नहीं तो बड़ा ऊ रहता तो इधर से इस तरह होता, लेकिन ये छोटा ऊ जू ज प्लस ऊ जू हुआ है ना, तो इसके लिए एक ही मात्राएं होनी चाहिए क्योंकि ये छोटा ऊ से, जब बड़ा ऊ रहेगा इस तरह तब दो मात्रा होगा इसमें, ज प्लस छोटा ऊ से बना इसीलिए एक मात्रा मैं ले रही हूँ, ठीक है। अगर बड़ा ऊ रहता इस तरह तब यहाँ पर दो मात्रा मैं लेती, ठीक है। तो यहाँ पर एक मात्रा हो गया। ग सिर्फ ग ही है तो इसके लिए भी एक ही मात्रा, ठीक है। नू, इसमें न और प्लस बड़ा ऊ है, न और प्लस देख रहे हैं बड़ा ऊ इस तरह है, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ये दो मात्रा से बना हुआ है, इस ये दो मात्रा हो गया। प, इसमें सिर्फ प ही है यानी कि एक मात्रा। क इसमें भी एक ही, ड़ इसमें भी एक ही, ठीक है। समझ में आ रहा है? ये सबका आप लोग मात्रा लिख दिए। अब इसको जोड़िए, दो चार छः सात आठ, आठ दो दस, दस ग्यारह बारह तेरह। पहले स्टेप में कितना मात्रा हुआ, टोटल तेरह, ठीक है। तो यही बात मैं बताने की कोशिश कर रही हूँ कि पहला और तीसरा स्टेप में तेरह तेरह मात्रा होनी चाहिए। तो पहला में तो तेरह देख लीजिए जरा, तीसरा स्टेप को भी गिन कर देख लीजिए। देखिए रा, रा कैसे बना है, र प्लस आ यानी कि इसमें भी दो मात्रा है, तो इसमें सिर्फ त ही है तो एक मात्रा। की जो है ये देखिए क और प्लस छोटी ई से बना है, छोटी ई की, तो इसके लिए एक ही मात्रा होगा। क प्लस बड़ी ई रहता ना तब आप लोग दो मात्रा लेते, इधर से की रहता ना तब आप लोग दो मात्रा लेते। तो यहाँ पर क्या हो गया, एक मात्रा। ई देखिए छोटी ई है तो इसके लिए भी आप लोग क्या करेंगे, एक मात्रा। तो इसके लिए भी एक मात्रा, इसमें तो ती ता तू कुछ भी नहीं है ना, तो इसीलिए दो एक मात्रा। नी जो है देखिए नी इधर से है ना, यानी कि ये जो नी बना है वो न और प्लस बड़ी ई से मिलकर बना है, तभी इधर से है, तो ठीक है। तो यहाँ पर क्या करेंगे आप लोग, यहाँ पर न प्लस बड़ी ई, तो यहाँ पर दो मात्रा लेंगे। देखिए ये छोटा ऊ है तो इसके लिए एक मात्रा, म है तो एक मात्रा क्योंकि म मामी कुछ भी नहीं है, र है तो एक मात्रा, और है के लिए एक ह है और एक ऐ है, ठीक है, तो है हो गया है, तो इसमें दो मात्रा है। अब इस टोटल मात्राओं को गिनिए, दो तीन चार पाँच छः, छः दो आठ नौ दस ग्यारह और ग्यारह दो तेरह। इसमें टोटल जोड़कर कितना मात्रा आया, तेरह। यानी कि पहले स्टेट पहला चरण में तेरह मात्रा और दूसरा चरण में तेरह मात्रा, यही तेरह तेरह मात्रा होना चाहिए, ठीक है। अब दूसरे और चौथे चरण में कितना मात्रा होना चाहिए, ग्यारह ग्यारह। इसको भी गिन कर दिखा दूँ आप, मतलब विश्वास नहीं हो रहा है तो गिन कर दिखाई दे रही हूँ, नहीं तो आप लोग अपने से भी गिन सकते हैं। चलिए मैं गिन कर दिखा दे रही हूँ। देखिए र है तो इसके लिए एक मात्रा, एक मिनट, ये ब्लैक कलर है ना तो इसे ब्लू कलर से लिखती हूँ, ठीक है। र है तो एक मात्रा, च है तो इसके लिए भी एक मात्रा, क्योंकि चा ची ची कुछ भी नहीं है, ठीक है। आ, सपनों के खेल, तो यहाँ पर सपनों, स के लिए एक, प के लिए एक, नो के लिए न प्लस ओ है तो यहाँ पर दो मात्रा हो जाएगा, ठीक है। के के लिए के क प्लस ए हुआ है, यानी कि दो मात्रा इसमें है तो दो। खे, खे में भी दो मात्रा है क्योंकि ख प्लस ए तो खे, तो यहाँ पर दो हुआ है, और ल के लिए तो एक ही होगा। तो जोड़िए तो एक दो तीन चार, चार दो छः, छः दो आठ, आठ दो दस और एक ग्यारह। इसमें टोटल कितना मात्रा है, ग्यारह। देखिए दूसरा का ग्यारह आ गया। अब इसमें भी जोड़ लीजिए जरा, देखिए दी, इधर से दी है ना, यानी कि द प्लस छोटी ई से मिलकर बना हुआ है, तो इसके लिए आप एक ही मात्रा का यूज़ करेंगे। अगर अगर इधर से दी रहता ना, इधर इधर से, तो आप लोग क्या करते हैं, तब दो मात्रा लगाते हैं। यहाँ पर ए है, सिर्फ ए है तो इसके लिए एक ही मात्रा, ठीक है। मे ए ते से कुछ भी रहता तब यहाँ पर दो लगाते हैं, यहाँ पर सिर्फ अकेले ए ही है तो इसके लिए एक मात्रा। मे है तो म प्लस ए जुड़कर क्या बना है, मे, तो इसके लिए भी दो लगा देंगे। जी देखिए, जी कितना है, किधर से है, इधर से है, इसके लिए क्या लगाएंगे, मतलब इसका कितना मात्रा से मिलकर बना हुआ, एक ही मात्रा है, क्योंकि इधर से रहता है ना जी तब दो मात्रा लगाते, इधर से है देखिए तो क्या होगा, एक, तो देखिए यहाँ पर एक हो गया। त के लिए भी एक, ना के लिए न प्लस आ, तो यहाँ पर दो मात्रा होगा। तेल, त प्लस ए ते, यहाँ पर दो मात्रा, और ल के लिए तो एक। गिनिए टोटल, एक दो दो चार दो छः, ये टोटल दो मैं जोड़ दे रही हूँ, छः दो आठ दस एक ग्यारह, यहाँ पर टोटल कितना मात्रा हो गया, ग्यारह। देख नहीं रहे, पहले और तीसरे चरण में तेरह तेरह मात्रा है और दूसरे और चौथे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्रा है, इसी को बोलते हैं दोहा। अब इस तरह आप लोग उर्दू में जोड़ सकते हैं। मैं आप लोगों को हिंदी में लिखकर और इसको जोड़कर समझाई हूँ ताकि आप लोगों को समझ में आए, नहीं तो मैं उर्दू में भी जोड़ सकती थी। तेल जता, इसमें दो दो मात्रा है, रे ये जरे इसमें दो मात्रा है, छू में दो मात्रा है, इस तरह कर कर मैं उर्दू में भी मतलब जोड़ सकती थी, लेकिन आप लोग हिंदी ज़्यादा जानते हैं इसीलिए हिंदी में मैं आप लोगों को जोड़ कर दिखा दी हूँ, ठीक है। इस तरह आप लोग उर्दू में भी जोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बस लैंग्वेज चेंज है, वहाँ पर उर्दू भाषा है, यहाँ पर हिंदी भाषा है, और दोहा तो हिंदी भाषा का ही कैटेगरी है, ठीक है। तो हिंदी भाषा में और अच्छे से समझ में आ गया होगा आप लोगों को, क्लियर हो गई बात। अब हम लोग समझते हैं zafar Gorakhpuri जो दोहा लिखे हैं चैप्टर नंबर 37 में उसको, और उसका खुलासा करती हूँ मैं, उसका मतलब हर एक एक दोहा को पढ़कर मैं समझाती हूँ। तो देखिए मैं आप लोगों के दरख्शा का बुक ले ली हूँ और निकालती हूँ zafar Gorakhpuri के दोहा। देखिए एक ही बार में निकल गया। हाँ, तो देखते हैं कि कैसे zafar Gorakhpuri लिखे हैं और क्या क्या हम लोगों को बताने की कोशिश किए हैं। तो इनका जो पहला दोहा है वो तो मैं लिख ही दी हूँ बोर्ड पर, यही लिखे हैं।
तारे छू जुगनू पकड़ रच सपनों के खेल, इसका मतलब क्या हुआ, खुलासा कीजिए अब इसका। देखिए, तारे छू जुगनू पकड़ यानी कि आसमान को छू, ऊंचाई तक जा, नामुमकिन काम को भी तू मुमकिन कर दे, रच सपनों के खेल यानी कि अपनी मतलब सपनों के खेल रच, जो तुम्हें बन जो तुम्हें बनना है उसका सपना देख और उस पर प्लानिंग कर और उस पर खरा उतर और अपने सपने को साकार कर और एक दिन सफल व्यक्ति बन कर दिखा। ठीक है, रात की इतनी उम्र है दिए में जितना तेल, यानी कि रात की उतनी ही उम्र है जितना दिए में तेल। इससे zafar Gorakhpuri ये हम लोगों को बताने की कोशिश की है कि तुम्हारी सफलता उतनी ही मिलेगी जितना तुम लोग मेहनत करोगे। तुम्हारी सफलता बताएगी कि तुम लोग कितना मेहनत की हो। अगर तुम लोग ज़्यादा सफलता हासिल किए हो, तुम लोगों को बड़ी अचीवमेंट मिली है, समझ जाओ तुम उतना ही कड़ी मेहनत भी किए हो। अगर तुम लोगों की सफलता कम मिली है, समझ जाना कि उसी के हिसाब से तुम लोग मेहनत किए हो, यानी कि मेहनत कम किए हो। ठीक है, अब आगे मैं अगला दोहा पढ़कर समझाती हूँ दूसरा, क्योंकि दूसरा तो लिखी नहीं हूँ, अब मैं बोलकर ही समझा रही हूँ। ठीक है, जिस पर्दे में झांकिए बस एक तेरा रूप, क्या बादल में बूंदिया क्या सूरज में धूप। इस दूसरे दोहे में zafar Gorakhpuri ये बताना चाहे, ये बताए हैं कि जिस पर्दे में झांको बस खुदा का ही रूप दिखाई देता है, बादल में, उसके बूंद में, सूरज की धूप में, हर एक एक चीज़ में खुदा ही दिखाई देते हैं, खुदा का करिश्मा दिखाई देता है। हद से अधिक संजीदगी सच पूछो तो रोग, आगा पीछा सोचते बूढ़े हुए लोग। इस तीसरे दोहे में zafar Gorakhpuri ये बताए हैं कि उन लोगों के बारे में बताए हैं जो हमेशा संजीदगी में रहते हैं, आगे पीछे सोचते रहते हैं कि ये काम करूं कि ना करूं, लोग क्या सोचेंगे, क्या करूं, मैं छोड़ दूं कि रहने दूं, इस तरह के सोचते रहते हैं ना। तो उन लोगों के बारे में बात की है कि जो इस तरह से सोचते रहते हैं और ये हद से ज़्यादा बढ़ जाता है, हद से ज़्यादा संजीदगी आ जाती है उनके अंदर, ठीक है, तो वो एक रोग होता है, वो एक बीमारी हो जाता है। ठीक है, तो इसीलिए ज़्यादा संजीदगी, ज़्यादा शक और आगे पीछे ज़्यादा नहीं सोचना चाहिए। अब जो कर रहे हैं नॉर्मली कीजिए, लोग क्या सोचेंगे, पड़ोस लोग क्या सोचेंगे, ये क्या सोचेंगे, वो क्या सोचेंगे, छोड़ दूँ कि रहने दूँ, ये क्या ज़रूरी है सोचना। ठीक है, भूखी भेड़ के जिस्म में बस चरवाहे को दूध दे या ताजुर को ऊन। इस चौथे दोहे में zafar Gorakhpuri ये बताना चाह रहे हैं कि जो भूखा भेड़ होता है, उसको भूख लगी है तो मतलब उसको खाना कौन देगा, उसको कौन, भेड़ को कौन पालेगा पोसेगा, जिससे उसको काम है, जिससे उसको फ़ायदा है। ठीक है, चरवाहे को उसको भेड़ की दूध चाहिए तो भेड़ को लाकर पालेगा, ठीक है, उसको दूध मिलेगा भेड़ का। और या फिर जिसको मतलब भेड़ का ऊन चाहिए वो रखेगा, भेड़ को पालेगा पोसेगा और उसको खाना खिलाएगा, तो भेड़ का क्या होगा, भूख मिटेगा। तो इसे हम लोगों को ये बताना चाह रहे हैं zafar Gorakhpuri कि।
इंसान को जब दूसरे इंसान से काम होता है तभी वो जाकर क्या करता है, उसका देख रेख करता है, उससे बात करता है, मीठा मीठा बात करता है, ठीक है, वरना काम नहीं रहता तो को, आप कौन और मैं कौन, ठीक है। जाकर बैठे चार पल किन पेड़ों के पास, ज़फ़र हमारे भाग में शहरों का वनवास। इस दोहे में zafar Gorakhpuri ये बताना चाह रहे हैं कि ये शहर है और इस शहर में किन पेड़ों के पास मैं जाकर बैठूँ चार पल, यहाँ पर कोई पेड़ नहीं है। हमारा गांव था जहाँ पर बहुत सारे पेड़ पौधे लगे हुए थे, पेड़ पौधे से ही हमारा गांव हरा भरा दिखता था और वहाँ पर लोगों के बीच अपनापन था। जब मैं पेड़ की छाँव में बैठा करता था तो वहाँ पर बहुत सारे लोग थे जो मुझसे बातें किया करते थे, अपनापन था लोगों में, यहाँ तक कि गैर जो लोग हैं जो मुझको नहीं भी जानते हैं वो भी हमसे बातें किया करते थे। और ये शहर है, ये शहर मेरे मेरे भाग में ऐसा लिखा गया है, मतलब ये शहर क्या है, एक तरह से वनवास है, जंगल है, जिसमें मैं सिर्फ अकेला हूँ और सिर्फ घूम सकता हूँ। जिस आ, मतलब इस शहर है, अपने घर में रहो, अपना काम करो, बाहर क्या हो रहा है कुछ पता नहीं, पड़ोस में क्या हो रहा है कुछ पता नहीं, बस जाओ घूमना है तो घूमो, फिर आकर अपना घर में रहो और अपना काम करो, ठीक है। बिल्कुल उसी तरह जिस तरह जंगल में रहा जाता है, चुपचाप रहो और जंगल को घूमना है तो घूमो। तो वही बताने की कोशिश की है कि ये जो मेरे भाग में ना शहरों का वनवास लिखा गया है, ठीक है। ले आते बाजार से सुख के लम्हे चंद, पैसों से मिलता कहीं जो मन का आनंद। इस दोहे में zafar Gorakhpuri ये बताना चाह रहे हैं कि अगर बाज़ार में सुख खुशी बिकती पैसों से तो मैं भी उस खुशी के, उस सुख के चंद लम्हों को खरीद कर ला लेकर आ जाता। अगर पैसों से अगर मन का आनंद बिकता तो मैं भी कुछ आनंद को लेकर चला आता, लेकिन अफसोस ये सारी चीज़ें बाज़ार में नहीं बिकती। आप लोग पैसों से तो बंगला, घर, बेड, बिस्तर हर चीज़ खरीद सकते हैं, लेकिन आराम को नहीं खरीद सकते। आप लोग पैसों से शिक्षा को नहीं खरीद सकते, उसे पढ़ना पड़ेगा, उतनी मेहनत करनी पड़ेगी, ठीक है। तो यहाँ पर वही बताना चाह रहे हैं, सुख लम्हे, सुख के जो लम्हे हैं, मन का आनंद है, ये पैसों से नहीं मिलता, ये खुद से बनाना पड़ता है, ठीक है। आगे देखिए, इससे बढ़कर और क्या रिश्तों की पहचान, गिरे कुल्हाड़ी पेड़ पर और मैं लहू लहान। इस दोहे में zafar Gorakhpuri ये बताना चाह रहे हैं कि इससे बढ़कर रिश्तों की पहचान कहाँ मिल सकती है। जब पेड़ पर यानी कि पेड़ पौधे पर कुल्हाड़ी गिरती है, जब पेड़ को काटा जाता है तो खुद मैं लहू लहान हो जाता हूँ, यानी कि ऐसा लगता है कि मुझ पर ही कुल्हाड़ी चल गई है। और सही बात है, जो लोग पेड़ को काटते हैं उन्हें सोचना चाहिए एक पेड़ ही है जो दुनिया को हरा भरा रखता है। और एक तरह से देखा जाए तो पेड़ से ही, पेड़ पौधे से ही हम लोग जिंदा रहते हैं, क्योंकि वो कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और ऑक्सीजन छोड़ते हैं, जिसकी वजह से हम लोग सांस ले पाते हैं और ज़िंदा रहते हैं। तो एक तरह से सोचना चाहिए। और इसमें यही बताने की कोशिश की है zafar Gorakhpuri कि पेड़ पौधों से और मुझसे इतना अच्छा रिश्ता है, इससे अच्छा रिश्तों की पहचान आप लोगों को कहीं नहीं मिलेगी कि जब पेड़ पर कुल्हाड़ी गिरती है ना तो ऐसा लगता है कि मैं खुद, मेरे पर खुद कुल्हाड़ी गिर गई है, ठीक है। रात पराए देश की हर सपना बर्बाद, जुगनू सा चमका करे माँ का आशीर्वाद। इस दोहे में zafar Gorakhpuri ये बताना चाह रहे हैं कि अगर कोई पराए देश में जाता है तो वहाँ पर उसे बहुत ही अकेलापन और बहुत ही दुख और तकलीफ़ झेलनी पड़ती है, उसे घर का बहुत याद आता है, दूसरे देश में जाता है कोई इंसान तो। और सही बात है, कोई इंसान अपने घर को छोड़कर अकेले दूसरे देश में चला गया तो उसे अपने घर की बहुत ज़्यादा याद आती है, बहुत तकलीफ़ होता है उसे। लेकिन उस समय मतलब उसको साहस और उसको हिम्मत सिर्फ और सिर्फ माँ का आशीर्वाद ही देता है, ठीक है। माँ का आशीर्वाद एक ऐसी हिम्मत है, एक ऐसा साहस है जो कभी भी किसी के सामने झुकने नहीं देती। और मतलब यही बताने की कोशिश की है zafar Gorakhpuri कि मतलब पराये देश में आप लोग गए हैं तो उस वक्त तो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है, लेकिन हिम्मत, साहस, हौसला जो होता है वो माँ के आशीर्वाद से ही मिलता है। माँ के आशीर्वाद, माँ की दुआएं हमेशा साथ होती है और उन्हीं की वजह से हम मतलब हमें साहस और हौसला मिलता है, ठीक है। बच्चे टीवी देखकर खुश तो हुए जनाब, दुख लेकिन इस बात का है बेवा हुई किताब। और सही बात है, zafar Gorakhpuri इस दोहे में ये बताना चाह रहे हैं कि बच्चे टीवी देखकर खुश तो हो रहे हैं, टीवी देखकर खुश तो हो रहे हैं और अपने बच्चों को खुश देखकर उनके माँ बाप भी खुश हो रहे हैं, लेकिन दुख इस बात का है कि जो किताब है वो बेवा हो जा रही है, मतलब किताब से, पढ़ाई से रिश्ता नाता छूट जा रहा है, ठीक है। क्या चिंतन क्या चेतना, भोर अपनी न साँझ, कंप्यूटर के काल में सब बंजर सब बाज। इस लास्ट दोहे, ये लास्ट दोहा है, इसमें zafar Gorakhpuri ये बताना चाह रहे हैं कि कैसा सोच और कैसा समझ लोगों के बीच आ गया है कि ना वो भोर को समझ रहे हैं ना साँझ को समझ रहे हैं। मतलब उन्हें रात को साँझ को सो जाना चाहिए आठ नौ बजे तक, तो वो कब सोते हैं? दस बजे, ग्यारह बजे, बारह बजे, एक बजे रात को। और उठना चाहिए भोर में पाँच छः बजे, तो कब उठते हैं? दस बजे, ग्यारह बजे, बारह बजे, तेरह बजे, तेरह बजे नहीं एक बजे, ठीक है। वैसे भी तेरह भी बजता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो वही zafar Gorakhpuri ये बताना चाह रहे हैं कि कैसा सोच समझ आ गया है कि वो भोर नहीं समझ रहे हैं और साँझ भी नहीं समझ रहे हैं, और इस कंप्यूटर के काल में सब लोग बंजर बाज हो गया है, यानी कि सब गैर उपजाऊ हो गया है, कोई उजिया नहीं रहा है, मतलब किसी का शरीर नहीं बन रहा है, हेल्दी नहीं हो रहा है, सभी को बीमारी पकड़ा है, ठीक है। मतलब सभी को बीमारी हो रहा है तरह तरह का, क्योंकि वो मतलब साँझ को सो नहीं रहे जल्दी और भोर में उठ नहीं रहे हैं जल्दी, क्योंकि भोर में उठने से होता क्या है, भोर की जो हवाएं हवाएं होती हैं, ठीक है, वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती हैं। तो ये बोल रहे हैं हम कि इस कंप्यूटर के काल में कोई भोर और साँझ को नहीं समझ रहा है, कोई भोर में नहीं उठ रहा है, जिसके वजह से ये मतलब तरह तरह की बीमारियां हो रही हैं। तो इसी के साथ आप लोगों का ये दोहा कंप्लीट होता है, इसका तशरीह कर दी मैं आप लोगों को, इसका मतलब समझा दी, अच्छे तरीके से समझ में आ गया। पहले ले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट, फिर मैं इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर को आप लोगों को समझाती हूँ। लीजिए, अब चलिए जरा समझते हैं इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर को। स्टार्ट होता है आप लोगों का मुख्तसर तरीन सवालात से, यानी कि अति लघु उत्तरीय प्रश्न से। सबसे पहला सवाल है, zafar Gorakhpuri की पैदाइश कब हुई? तो zafar Gorakhpuri की पैदाइश, उनका जन्म मैं तो मिटा दी हूँ, आप लोग पीछे कर कर देख लीजिएगा, शायद उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी को, पीछे वीडियो कर कर देख लीजिएगा, ठीक है। दूसरा सवाल है, zafar Gorakhpuri की पैदाइश किस रियासत में हुई, कौन से स्टेट में हुई? तो उत्तर प्रदेश के स्टेट में, ठीक है, उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में।
जो तीसरा सवाल है, zafar Gorakhpuri की शायरी की सबसे बड़ी खसूसियत क्या है? zafar Gorakhpuri की शायरी का सबसे बड़ा विशेषता क्या है? तो ये है कि वो क्लासिकल शायरी के साथ साथ जदीद शायरी भी किया करते थे और उनके तजर्बे का मिलान का भी, तजर्बा का मिलान भी उनका क्या है, एक तरह से सबसे बड़ी खसूसियत है। ठीक है, चार नंबर सवाल है, बच्चों के लिए zafar Gorakhpuri के कौन से दो मजमूए शाये हुए? बच्चों के लिए दो किताबें लिखी थी ना मैं यहाँ पर, वो लिख दीजिएगा कौन कौन था, एक नाचरे गुड़िया और दूसरा सच्चाइया। ठीक है, वो दोनों लिख देना है। पाँच नंबर सवाल है, zafar Gorakhpuri ने किन किन मुल्कों का दौरा किया? तो सऊदी अरब का, और किस किस चीज़ का मैं लिखी थी, अमेरिका का। आप लोग देख लीजिएगा वीडियो पीछे कर कर। ठीक है, अब बात आती है मुख्तसर सवालात की, यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न की। सबसे पहला सवाल है, zafar Gorakhpuri का कौन सा दोहा आपको सबसे ज़्यादा अच्छा लगा और क्यों? आप लोगों को बताना है कि ये जो मैं दोहा आप लोगों का तशरीह की, उसका मतलब समझाई, इन सभी दोहों में zafar Gorakhpuri का कौन सा दोहा आप लोगों को अच्छा लगा और क्यों लगा, तो ये आप लोग खुद से लिखेंगे। दूसरा सवाल है, पाँचवीं दो पाँचवीं दोहे में शहरों की बनबात से शायर की क्या मुराद है? शहरों की बनबास था ना, जब मैं दोहा पढ़ा रही थी, तो उसका क्या मतलब आप लोगों को आ, क्या समझ में आता है उससे, ये आप लोगों को बताना है। ठीक है, तीसरा सवाल है, पेड़ पर कुल्हाड़ी गिरने से शायर किस तरह लहूलुहान हुआ? तो ये आप लोगों को बताना है, जब पेड़ पौधों पर कुल्हाड़ी गिरती है तो शायर को कैसा महसूस होता है। ठीक है, चार नंबर सवाल है, बच्चों के टीवी ज़्यादा देखने पर शायर क्यों दुखी है? तो बच्चों के टीवी ज़्यादा देखने पर शायर इसलिए दुखी है क्योंकि वो जब टीवी देख रहे हैं तो किताबों से रिश्ता नाता उनका टूटते जा रहा है, किताब बेवा हो जा रही है। पाँच नंबर सवाल है, कंप्यूटर से क्या नुकसान पहुंच रहा है, ये आप लोगों को बताना है। अब बात आती है तवील सवालात की, यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न की। सबसे पहला सवाल है, शायर ने अपने दोहे में किन किन ख्यालात का इजहार किया है, उनकी फ़हरिस्त बनाइए। मतलब आप लोगों को बताना है कि शायर ने इन सभी दोहों में क्या क्या बताने की कोशिश की है, कौन कौन से ख्यालात को ज़ाहिर किए हैं, उन सभी का लिस्ट बनाना है आप लोगों को। ठीक है, दूसरा सवाल है, zafar Gorakhpuri के दोहों की खूबियों को वाज़ेह करें। zafar Gorakhpuri के दोहे में क्या खूबियाँ थी, क्या विशेषताएँ थी, ये आप लोगों को बताना है। ठीक है, तीन नंबर और लास्ट सवाल है, zafar Gorakhpuri के मुताल्लिक़ अपनी वाकफ़ियत का इजहार कीजिए। ये लास्ट सवाल है और इसमें ज़्यादा कुछ नहीं करना है, zafar Gorakhpuri के बारे में लिखना है, अपनी वाकफ़ियत का इजहार करना है। और याद रहे ये तवील सवालात है, ठीक है, यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, थोड़ा लंबा चौड़ा अपने हिसाब से कर कर लिखिएगा zafar Gorakhpuri के बारे में। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का chapter number 37 complete question answer के साथ। अब लास्ट बच रहा है चैप्टर नंबर 38, जो कि हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करेंगे। उसके बाद आप लोगों का ये जो दरख्शा का बुक है वो पूरे तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, लास्ट एक एक चैप्टर और बचा है जो कि हम लोग नेक्स्ट वीडियो में और बेहतर तरीके से कंप्लीट कर लेंगे। और इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर तो बनता है, लाइक कीजिए वीडियोस को, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।